Chamatkar Church tv में आपका स्वागत है। परमेश्वर के लोगों, आज मैं आपसे कुछ बात करना चाह रहा हूं। उससे पहले एक वचन हम लोग पढ़ेंगे, भजन संहिता 132 अध्याय, उसका 3 वचन से लेकर 5 वचन तक हम लोग पढ़ेंगे। यहां पर दाऊद कहता है, निश्चय मैं उस समय तक अपने घर में प्रवेश ना करूंगा और ना अपने पलंग पर चढ़ूंगा, ना अपनी आंखों में नींद और ना अपनी पलकों में झपकी आने दूंगा, जब तक मैं यहोवा के लिए एक स्थान अर्थात याकूब के परमेश्वर सर्वशक्तिमान परमेश्वर के लिए निवास स्थान ना बनाऊं। तो यहां पर दाऊद एक प्रतिज्ञा करता है। दाऊद कहता है, जब तक मैं परमेश्वर का एक भवन ना बना लूं तब तक आंखों में नींद नहीं आने दूंगा, पलकों में झपकी नहीं आने दूंगा, अपने पलंग पर नहीं चढ़ूंगा, अपने घर में प्रवेश नहीं करूंगा। ऐसी एक, एक वो प्रतिज्ञा करता है कि मैं ऐसा करूंगा। यानी कि आ, इसका मतलब ये नहीं कि वो, आ, इतने दिन तक कभी सोया ही नहीं या आंखों में झपकी नहीं आई। उसके कहने का मतलब ये था कि मैं दिन और रात एक कर दूंगा मेहनत कर करके कि मैं परमेश्वर का भवन बनाऊं। तो परमेश्वर के लोगों, मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि हम भी यहां पर गंगानगर में, श्री गंगानगर में, यहां पर हम लोग एक, अ, परमेश्वर का भवन बनाने के लिए जमीन खरीदना चाह रहे हैं। आपको मालूम है यहाँ हमारा जो चर्च है, ये टोटल जो जगह है 70 फुट चौड़ी है, 100 फुट लंबी है। तो हमें यहाँ पर लोगों को बैठना मुश्किल है, अभी तो लॉकडाउन है और इस कारण से तो कुछ काम चल रहा है जैसे, लेकिन यहाँ पर लोगों को सबको बैठना मुश्किल है। मैं चाहता हूं परमेश्वर के लिए एक बड़ा भवन बनाया जाए, यहां पर दूर दूर से लोग आए, यहां पर हजारों किलोमीटर से लोग आते हैं, हजारों किलोमीटर से लोग आते हैं ना, कोई 3000 किलोमीटर से, और विदेशों से लोग भी आते हैं प्रभु से ब्लेसिंग पाने के लिए, आशीष पाने के लिए, जिनको श्रद्धा है। और इसलिए मैंने भी यह ठान रखा है कि मैं उतनी देर तक दिन और रात मेहनत करूंगा जब तक परमेश्वर का भवन बन ना जाए। तो फिलहाल हम लोग चर्च के लिए जमीन खरीदना चाह रहे हैं, चर्च के लिए, और उसके लिए मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि अगर आप हमारी मदद करेंगे, परमेश्वर के राज्य में आप अगर आप बोएंगे तो हम भी आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं। दिन रात हम आपके लिए मेहनत करने के लिए तैयार हैं। मैं आप, मैं आपके लिए दिन और रात आपके लिए मेहनत करने के लिए तैयार हूं, ऐसा मैं कह सकता हूं। अगर आप परमेश्वर का भवन, परमेश्वर का निवास स्थान, परमेश्वर के लिए एक जो हम लोग चर्च, अ, की जमीन खरीदना चाह रहे हैं, चर्च बनाना चाह रहे हैं, अगर आप उसमें मदद करें, उसमें, उसके लिए अगर आप बीज बोते हैं, उसके लिए अगर आप भेंट और बलिदान चढ़ाते हैं, तो मैं आपके लिए, अ, हर दिन और रात आपके लिए जो है खड़ा हूं, आपके, आपके लिए मेहनत करने के लिए तैयार हूं। यानी कि जैसे, अ, अगर आप चाहेंगे कि मैं आपके लिए Video Call पे प्रार्थना करूं तो मैं आपके लिए Video Call पे प्रार्थना करूंगा।
ठीक है, और अगर आप चाहेंगे कि मैं आपके घर पर आकर, अ, बंदगी रखूं और एक या दो घंटे के लिए, तो हम आपके घर पर आकर एक या दो घंटे के लिए बंदगी करने के लिए भी तैयार हैं। ठीक है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि आप अपने हृदय को खोलें, आप परमेश्वर के अपना मन खोलें ना। जितना आप बोएंगे उतना ही आप काटेंगे। मैं आपके लिए मेहनत करने को तैयार हूं, विशेष करके उन लोगों के लिए जो हमें चर्च की जमीन लेकर देने में मदद करते हैं। अगर आप चर्च के लिए जमीन जो हम लोग खरीदना चाहते हैं और उसमें, आ, आपको मालूम है लाखों रुपए की जरूरत है अभी, तो अगर आप मदद करते हैं, अगर आप बीज बोते हैं, तो मैं आपकी मदद करूंगा। आप, आप आपके घर आकर भी आपके लिए मैं बंदगी करके आऊंगा। वो बंदगी की फीस नहीं होगी, आ, वो तो आप चर्च के लिए जो कुछ भी देना चाहते हैं, जो भी आप चर्च के लिए बहुतायत से हृदय खोलकर, आपको मालूम है ये हजारों में नहीं बल्कि लाखों का काम है। अगर आप परमेश्वर के लिए हृदय खोलते हैं और चर्च में, आ, आप चर्च की जमीन खरीदने के लिए, परमेश्वर के भवन के लिए आप अगर आप हमारी मदद करते हैं और तो हम भी आपके लिए क्या करेंगे, मेहनत करेंगे। चाहे, आ, सौ किलोमीटर है, दो सौ किलोमीटर है, चाहे तीन सौ किलोमीटर भी है, आपके पास आकर, आपके घर पर आकर आपके लिए प्रार्थना करके, बंदगी करके आपके घर में हम लोग, अ, वापस आ जाएंगे एक या दो घंटे के लिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो और, अ, आपके लिए ये भी मैं मेहनत करने के लिए तैयार हूं, Video Call पे भी आपके लिए मैं प्रार्थना करने के लिए तैयार हूं। लेकिन उनके लिए जो परमेश्वर के लिए बोएंगे, जो परमेश्वर के भवन चर्च के लिए जमीन जो खरीदना चाहते हैं उसमें मदद करेंगे, तो, तो आप अगर आप अपने हृदय को खोलते हैं तो हम आपके लिए भी समय निकाल लेंगे। मैं यही वचन पढ़ रहा था, मैं अपने घर में प्रवेश ना करूंगा, अपने पलंग पर ना चढ़ूंगा, आंखों में नींद नहीं आने दूंगा, पलकों में झपकी आने दूंगा, जब तक मैं सर्वशक्तिमान के लिए एक निवास स्थान ना पाऊं। तो मैं भी आपके लिए मेहनत करने के लिए तैयार हूं, दिन और रात मेहनत करने के लिए तैयार हूं, कितना भी लंबा सफर है जाने के लिए तैयार हूं, लेकिन परमेश्वर के भवन के लिए आप अपने हृदय को खोलें। देखो, जो लोग बिजनेस करते हैं, जो लोग काम करते हैं, उन्हें परमेश्वर ब्लेस करते हैं, उनकी धन संपत्ति को आशीष देते हैं और वो लोग फिर चर्च में देते हैं, क्योंकि जो चर्च के परमेश्वर के दास लोग हैं वो कोई काम नहीं करते, उनको कहीं से तनख्वाह नहीं आती, सैलरी नहीं आती उनको। मुझे कोई कहीं से सैलरी नहीं आती, मेरी कोई तनख्वाह नहीं है, मेरा कोई बिजनेस नहीं है। तो जो परमेश्वर आपको देते हैं आप चर्च में देते हैं, तो उससे चर्च के काम, सेवक के काम सब चलते हैं। जो चर्च में सेवा करते हैं, प्रेयर टावर में हैं और सब लोगों का कंट्रोल रूम में है, सबके लिए वो निकलता है, उनका खर्चा निकलता है। तो आप जब बोते हैं, परमेश्वर ने सिद्धांत जैसा बनाया हुआ वैसे ही आप काटेंगे। तो मैं आ, देखो, पहला इतिहास सत्रह अध्याय और उसका आठ वचन भी हम लोग एक पढ़ना चाह रहे हैं। पहला इतिहास सत्रह अध्याय उसका आठ वचन, और परमेश्वर यहां पर कहते हैं, जहां कहां तू आया और गया वहां मैं तेरे संग रहा और तेरे सब शत्रुओं को तेरे सामने से नष्ट किया है। अब मैं तेरे नाम को पृथ्वी के बड़े बड़े लोगों के नामों के समान बड़ा कर दूंगा। आप इस अध्याय को जब पढ़ते हैं तो दाऊद ने जब चर्च बनाने का सोचा, परमेश्वर का भवन बनाने का सोचा, तो परमेश्वर का परमेश्वर से प्रसन्न हुए। प्रसन्न होकर उसको ब्लेस किया और कहा तेरे नाम को मैं बड़ा महान करूंगा। और यह भी कहा कि चौदह वचन में कि तेरी जो राजगद्दी है सदैव अटल रहेगी, तेरी संतान उस पे राजा बनती जाएगी, तेरा बेटा राजा होगा, उसका बेटा राजा, उसका बेटा, पोता पड़पोता राजे बनते जाएंगे। तो जब आप परमेश्वर के भवन के लिए करते हैं, अपना धन परमेश्वर के भवन के लिए देते हैं, अपना सोना चांदी परमेश्वर के भवन के लिए देते हैं, तो क्या होता है? तब परमेश्वर, जैसे परमेश्वर प्रसन्न हो गए दाऊद से, ऐसे प्रसन्न परमेश्वर आपसे होंगे और आपके नाम को पृथ्वी के बड़े बड़े लोगों के नामों के समान बड़ा कर देंगे, जैसे यहां लिखा है। और आपके वंश को भी परमेश्वर ब्लेस करेंगे, आपके बेटे को, आपके पोते को, आपके पड़पोते को, आपके वंश को सदैव, यहां लिखा है, सदैव परमेश्वर उसे ब्लेस करते रहेंगे। तो आज आपके, आपको मौका है। कई बार हम लोग अपने बच्चों के लिए, पोतों के लिए, पड़पोतों के लिए, अपने बेटों के लिए कुछ पैसा रखकर छोड़ कर जाते हैं भी ठीक है, ये दस लाख जमा कर दिया, ये बेटों के काम आएगा, पड़पोतों के काम आएगा, बीस लाख, एक करोड़, पचास लाख, जो भी। लेकिन कई बार वो जब बड़े होते हैं तो वो पैसा ऐसे निकल जाता है, किसी काम का नहीं रहता। अगर ये आप ब्लेसिंग छोड़कर जाएंगे तो वो ये ब्लेसिंग, वो आशीष आपके बच्चों के अंदर रहेगी। तो इसलिए आप हृदय को खोल लिए, हम आपके लिए समय निकालने के लिए तैयार हैं, हम आपके लिए मेहनत करने के लिए तैयार हैं। हम कलीसिया में हमारे चर्च के लोगों को ये कहने के लिए तैयार हैं कि आप इस व्यक्ति के लिए विशेष प्रार्थना करो। हमारे प्रेयर टावर में आपके लिए स्पेशल व्यक्ति को हम लोग प्रेयर टावर में आपका स्पेशल उसको नाम दे देंगे, आपकी समस्या दे देंगे कि इसके लिए विशेष प्रार्थना करो। लेकिन जब आप विशेष चर्च के लिए भेजते हैं तो ना, ऐसे नहीं कि आप थोड़ा बहुत बीज बो दिया, थोड़ा बहुत भेज दिया और कहें कि हमारे घर पर आओ बंदगी के लिए, जहां Video Call करें, ऐसा नहीं है, ठीक है। क्योंकि ये बड़ा बड़ा चाहिए हमें इसके लिए, और आप बड़ा दिल करके आपने परमेश्वर के लिए बोना है। सो अगर आप चाहते हैं परमेश्वर के लिए इसके बारे में कोई जानकारी लेनी, तो हमारे जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर आप मैसेज कीजिएगा, ठीक है। पचानवे चार छियानवे पचानवे दो बानवे व्हाट्सएप नंबर है, अभी स्क्रीन पर हम लोग आपको दिखा देंगे, पचानवे चार छियानवे पचानवे दो बानवे, ठीक है। तो आप इससे हमें सूचना दीजिएगा, तो फिर हम लोग आपको समय और सब बातें अपने बाद में तय करेंगे कैसा करना है। तो मैं आपके लिए प्रार्थना करता हूं।
मेरे परमेश्वर पिता आ, ये स, मेरे संदेश को जो मैंने अभी दिया है, लोगों के जीवन में काम करे, लोगों के हृदय में काम करे, लोग अपने हृदय को खोलें ताकि परमेश्वर पिता आपके भवन के लिए जमीन ले सके हम लोग बड़े पैमाने पर मेरे परमेश्वर जी, और इन लोगों को ब्लेस करें, आशीष करें प्रभु जी, और मदद करें। जो लोग अपने हृदय को खोलते हैं, जो लोग परमेश्वर आपके राज्य के लिए बोते हैं, जो लोग आपके भवन के लिए बोते हैं, मेरे परमेश्वर पिता ने ब्लेस करें, इन्हें आशीष करें, इनके जीवन में काम करें, इनके जीवन में चमत्कार करें। री बरो सिखाला बारा बारा रबा। परमेश्वर इनके, इनके, इनकी, इनकी संतान को आशीष करें। जो लोग इस समय निर्णय लेते हैं इनके लिए सर खुल जाए और आप इनसे प्रसन्न हो, इनके नाम को महान करें मेरे परमेश्वर पिता, और इनके बच्चों को, इनकी संतान को ब्लेस करें, इनकी धन संपत्ति को ब्लेस करें, इनकी नौकरी को, जॉब को, बिजनेस को, इनकी खेती को, इनके पशुओं को, जो कुछ भी इनका सब ब्लेस्ड हो जाए मेरे परमेश्वर पिता, इन पर दया करे प्रभु यीशु मसीह जी। मेरी ये प्रार्थना है स्वर्गीय पिता, प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना माँगता हूँ, आमीन, आमीन। सो, आ, एक बात और आपसे मैं कहना चाह रहा हूं, ये जो आपसे हम लोग कह रहे हैं, आ, परमेश्वर के लिए आप बलिदान अर्पण करें, ये कोई, आ, एक बार चर्च बनाने के लिए हम लोग नहीं कर रहे कि चर्च को बड़े-बड़े सुंदर डिजाइनों में बनाकर और लाखों लाखों रुपए उस पर खर्च करें, ऐसा नहीं कर रहे। क्योंकि यहां पर 70 फुट चौड़ा ये जगह है और 100 फुट लंबी है जहां पर अभी हम लोग रहते हैं। वहां पर हम लोग बड़ी एक जगह लेना चाह रहे हैं, सिर्फ उसकी चार दीवारी करेंगे और अंदर बंदगी शुरू कर देंगे, अंदर प्रार्थना शुरू कर देंगे, टेंट, आ, बड़ा टेंट लगाकर या ओपन में ही प्रार्थना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो वो, वो लैंड जो है, आ, चर्च के लिए लेना चाह रहे हैं, जो हम लोग उस जमीन जो हम लोग चर्च के लिए लेना चाह रहे हैं, उसके लिए हम चाहते हैं कि आप जो है अपना हाथ को बढ़ाएँ। परमेश्वर भी अपने हाथ से, हाँ, अपने हाथ को बढ़ाएँगे और आपको वो, हाँ, ब्लेस करेंगे, आशीष करेंगे। हाँ, एक, एक बात मुझे याद आ गई, आ, कि एक, एक समय एक राजा था और वो राजा, आ, भेष बदल का आपको मालूम है, वो प्रजा के बीच में जा रहा था। तो वो, आ, प्रजा के बीच में गया तो एक व्यक्ति था, वो चने खा रहा था, पंजाबी में छोले कहते हैं, वो चने खा रहा था, उसकी जेब भरी हुई थी और ऐसे ऐसे करके जेब में हाथ डालता और मुँह में ऐसे करके खा रहा था, थोड़े से निकालता खा लेता था। तो, आ, राजा वहां पर उसके पास था और उसे मालूम नहीं था ये राजा है। तो राजा ने ऐसे उसको, मतलब पास में खड़ा था, तो उसने कहा भी ठीक है, आ, ऐसे हाथ किया भी थोड़े से मुझे भी दे दे खाने के लिए, क्योंकि वो चाहता होगा उससे बातचीत करना या जो भी। तो उसने अपनी जेब में हाथ डाला और ऐसे चने निकाले, ऐसे, अ, हाथ मुट्ठी भर ली चने से। जैसे मुट्ठी भरी, कहता नहीं इतनी नहीं देता, इतनी सी देता हूं। फिर कहता नहीं नहीं इतनी नहीं चने देता, इतने से दे देता हूं। फिर कहता है नहीं नहीं जितनी थोड़ी सी मुट्ठी में आएगी उतने देता हूं। उसने कहा नहीं चलो ऐसा करता हूं, चार दाने दे देता हूं, इसने कह ही दिया तो, है ना। तो चार दाने निकाले उसने चने के और वो उस आदमी के हाथ पे रख दिए जो भेष बदल कर राजा था असल में, चार दाने रख दिए। अब राजे ने भी अपनी जेब में हाथ डाला, उसमें तो सोने की असरफियां थी। उसने कहा ऐसे मुट्ठी में, उसने कहा ऐसे मुट्ठी भरकर उसको देता हूं। फिर उसने कहा नहीं, राजा ने कहा इतने से देता हूं। फिर राजा ने कहा नहीं, सोने की जो अशर्फियां इतनी सी दे देता हूं। फिर उसने कहा नहीं चल इतनी ही देता हूं। फिर उसने कहा नहीं, चार ही देता हूं इसको। उसने भी चार सोने की अशर्फियां निकाली और उसके हाथ पे रख दी। और अब वो सोचने लगा, अगर मैंने मुट्ठी भर कर दिया होता तो मुट्ठी भर कर ये अशर्फियां मुझे मिलती। सो बाइबल परमेश्वर का वचन कहता है, जिस नाप से तुम नापोगे उसी नाप से तुम्हारे लिए नापा जाएगा। हृदय को खोलें परमेश्वर के लिए, परमेश्वर आपको ब्लेस करेंगे, आशीषित करेंगे। ठीक है, सो प्रभु आपके साथ रहें, प्रभु आपकी मदद करें। आमीन।